सो, दोस्तों यहाँ पे वीवो के फ़ोन में एक प्रॉब्लम निकल के आ रही है। जैसे ही नोटिफिकेशन सेंटर को आप ऐसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे प्लीज़ रिमूव ऑब्स्ट्रक्शन ग्रीस और ओपेक फिल्म में ब्लॉक इंफ्रारेड रेज ऐसी प्रॉब्लम लिख के आ रही है। जनरली क्या हो रहा है कि इसके सेंसर के सामने कुछ ऑब्स्ट्रक्शंस आ रहे हैं तो नोटिफिकेशन ऐसा पॉपअप हो रहा है infrared rays blocked और ये नोटिफिकेशन पॉपअप हो रहा है और जैसे आप इसको ऑफ करेंगे तो ये वापस से ऐसा हो जा रहा है और नोटिफिकेशन सेंटर पे नोटिफिकेशन शो कर रहा है। सो अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है, सिंपली आपको सेटिंग में जाना है और स्क्रॉल डाउन करके एकदम बिल्कुल नीचे आ जाना है, ऐप एंड परमिशंस पे टैप करना है। इस पे टैप करने के बाद फर्स्ट ऑप्शन जो ऐप मैनेजर शो कर रहा है उस पर टैप करना है आपको और यहाँ कॉर्नर पे जो थ्री डॉट दिख रहे हैं इस पे आपको टैप करना है और यहाँ से शो सिस्टम पे टैप करना है और स्क्रॉल डाउन करके आपको वीवो सर्विसेज को ढूंढना है। सो वी से जो जितने भी चीज़ें हैं टर्म वो लास्ट में होंगी, सो आपको वी वाले सेक्शन में जाना है और यहाँ पे वीवो सर्विसेज पे टैप करना है। जैसे आप यहाँ पे टैप करेंगे तो आपको सबसे पहले क्या क्या काम करना है, स्टोरेज वाले सेक्शन में जाना है और वहाँ से नीचे आपको क्लियर कैचे दिख रहा है उसको कर देना है। यहाँ पे जीरो बाइट शो करना चाहिए। फिर आपको क्लियर डाटा कर देना है और क्लियर डाटा करने के बाद आपको वापस से बैक जाना है। इससे नोटिफिकेशन चले जाता है, लेकिन आपको एक और काम करना है, यहाँ पे फोर्स टू स्टॉप कर देना है। जैसे ही आप फोर्स टू स्टॉप करेंगे मैक्सिमम फ़ोनों में जो नोटिफिकेशन जो पॉपअप होता है वो सारे के सारे गायब हो जाएंगे। तो ये जो इंफ्रारेड का नोटिफिकेशन शो कर रहा था वो पूरी तरीके से गायब हो जाएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ये सारी चीज़ें करने के बाद भी वो नोटिफिकेशन थोड़ी देर बाद वापस आ जाता है। सो ये नोटिफिकेशन पॉपअप होने के मेन रीजंस क्या होते हैं, जो आपने स्क्रीन गार्ड लगाई होती है फ़ोन के ऊपर, यहाँ पे एक सेंसर होता है, वो सेंसर एक्चुअली में ब्लॉक हो जाता है। तो जो आप स्क्रीन गार्ड लगा रहे हैं ऐसा स्क्रीन गार्ड लगाइए जिससे ये सेंसर ढके ना, मतलब ये सेंसर यहाँ से ओपन हो, ऐसा स्क्रीन गार्ड लगाइए इसके अंदर। पहला तो ये सोल्यूशन हो गया। दूसरा, अगर इसके बाद भी नहीं होता है तो ये जो स्पीकर वाला एरिया दिख रहा है इसको आप साफ करवाइए, जाके किसी नियर बाई मोबाइल स्टोर पे जाइए, वहाँ पे उन लोगों के पास एक लिक्विड रहता है, उसके स्प्रे करके ब्रश से इसको साफ करवाइए। सो उससे आपका डेफिनेटली जो आपका जो नोटिफिकेशन पॉपअप हो रहा है वो बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और फिर भी नहीं सही होता है तो लास्ट में आपको इसको ओपन करके इसके अंदर से सफाई करवानी पड़ेगी, इसके सेंसर के आगे धूल या मिट्टी आ गई होगी। सो ये सारे कुछ कारण होते हैं जिसके कारण ये नोटिफिकेशन पॉपअप शो करता है। So I hope guys video आप लोग को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।